हेलो फ्रेंड्स, हम GDS to postman की तैयारी कर रहे थे, तो आज हम करेंगे Clause no. 13, Spoilt or defaced stamps. इसमें क्या आता है हमारे पास? कटा फटा विरूपित डाक ticket. Not allowed in payment of postage. तो पोस्टेज की पेमेंट के लिए क्या अलो नहीं है? Obliterated, defaced, torn, cut, overprint, separated from embossed envelopes. Obliterated तिरस्कृत, डिफेस्ड विरूपित या फिर खंडित किया हुआ, टोर्न यानी कि फटा हुआ, कट हुआ या फिर ओवरप्रिंट जो हो गया, या फिर सेपरेटेड फ्रॉम एम्बोज्ड एनवेलपीज जो ठप्पेदार लिफाफे से अलग हो चुके टिकट्स हैं, ये सारे टिकट्स हैं। अगर ऐसा कोई भी टिकट होता है तो उसका यूज़ किसके लिए नहीं किया जा सकता है? पोस्टेज की जो पेमेंट करनी है उसके लिए नहीं किया जा सकता है। Special registration envelopes provided by post office can not used for unregistered postal articles. डाकघर द्वारा प्रदान किए गए विशेष पंजीकरण लिफाफे का प्रयोग अपंजीकृत डाक लेखों के प्रसारण के लिए नहीं किया जा सकता है। अब इसमें हमारे पास एक नोट है, offence under Indian penal code. अब हमारे पास जो इंडियन पैनल कोड है उसके अंडर ही हमारे पास अपराध है using for pre payment of postage of postal fees. जो पोस्टल फीस है उसके पूर्व भुगतान के लिए ऐसे पोस्टेज स्टैम्प्स का यूज़ करना। Stamps already been used for any other purpose, जो पहले ही किसी और उद्देश्य से यूज़ किए जा चुके हों। तो ये हमारे पास हो गया इंडियन पैनल कोड के अंडर ऑफेंस हो गया, अपराध हो गया कि अगर जो टिकट है पहले ही अगर किसी और उद्देश्य के लिए उसको यूज़ कर लिया, आप फिर से उसको पोस्टेज जो पोस्टल फी है उसकी प्री पेमेंट के लिए उसका यूज़ कर रहे हैं, तो अब वो एक ऑफेंस माना जाएगा, वो एक अपराध माना जाएगा। उसके बाद हमारे पास Clause no. 14, Fictitious Stamps, नकली ticket, manufacture and use prohibited. तो इसको, इसका निर्माण करना या फिर इसका यूज़ करना, इसका उपयोग करना, ये प्रोहिबिटेड है, निषेध है। An offence punishable under section 263A of Indian penal code. ये आ गया फ्रेंड्स हमारे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा गया था और एग्जाम में बार बार भी पूछा जाता है कि हमारे पास जो Fictitious Stamps हैं उनका मैन्युफैक्चर एंड यूज़ हमारे पास इंडियन पैनल कोड के किस सेक्शन के अंडर पुनिशेबल ऑफेंस है, मतलब कि सजा योग्य अपराध है। तो ये हमारा आ गया दो सौ तिरसठ ए के अंडर, इस सेक्शन के अंडर ही हमारे पास आ गया पुनिशेबल ऑफेंस आ गया, ठीक है, सजा योग्य अपराध आ गया। तो इसको आपको बिल्कुल याद रखना है। However reproduction of stamps allowed. अब हालांकि हमारे पास जो रिप्रोडक्शन है स्टैम्प्स की वो अलो है, बट किसके लिए? For illustration purposes in philatelic publication must only be in black. दार्शनिक प्रकाशन में टिकटों से संबंधित चित्रण प्रयोजन के लिए अनुमति है, ऐसी प्रस्तुतियां केवल काले रंग में होनी चाहिए। आपको यह भी याद रखना है, must only be in black. और जो ऐसी प्रस्तुतियां होंगी जो रिप्रोडक्शन है स्टैम्प्स की वो एलो है, बट कहाँ पे एलो है? दार्शनिक प्रशासन में टिकटों से संबंधित चित्रण प्रयोजन के लिए, और ये जो प्रस्तुतियां होंगी केवल काले रंग में होनी चाहिए। अब इसमें हमारे पास जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है वो यही बनता है दो सौ तिरसठ A of Indian penal code section जो है, इसके अंडर Fictitious Stamps का मैन्युफैक्चर करना, उनको तैयार करना एक ऑफेंस मानना चाहेगा।
उसके बाद हमारे पास आता है clause number 15, packing. Every letter, packet और parcel stamped with at least 2 post office date stamps, booking post office और डेस्टिनेशन पोस्ट ऑफिस। प्रत्येक पत्र, पैकेट और पार्सल पर कम से कम 2 पोस्ट ऑफिस की डेट स्टैम्प लगनी चाहिए। दो तारीख मोहर होती है वो लगनी चाहिए, एक बुकिंग पोस्ट ऑफिस और दूसरा डेस्टिनेशन पोस्ट ऑफिस। अब इसमें हमारे पास जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये बनता है कि हमारे पास जो लेटर्स होते हैं, पैकेट्स होते हैं या फिर पार्सल्स होते हैं, उनके ऊपर कम से कम कितने पोस्ट ऑफिस की डेट स्टैम्प लगनी चाहिए। तो इसमें हमारे पास जो आंसर होगा इसका वो होगा 2 पोस्ट ऑफिस की। आपको ये अच्छे से याद रख लेना है कि कम से कम 2 पोस्ट ऑफिस की मोहर लगनी है, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया है। पैक्ड इन स्ट्रॉन्ग कवर, अब ये तो हमारे पास ऑब्वियसली है कि हम उसको स्ट्रॉन्ग कवर में, अ, उसको पैक करेंगे तो वो ज़्यादा सुरक्षित रहेगा। No responsibility of post office for fragile articles, जो नाजुक वस्तुएं होंगी उसके लिए पोस्ट ऑफिस कोई भी जिम्मेदारी नहीं लेगा। अगर उनको कुछ नुकसान हो जाता है, अगर आपने कोई भी फ्रेजाइल आर्टिकल मतलब कि उसमें नाजुक वस्तु भेजी है, अगर वो टूट जाती है या उसको कोई नुकसान होता है तो उसके लिए पोस्ट ऑफिस जिम्मेदार नहीं होगा। When wax cloth is used for the protection of letters, packets और parcel used as an inside cover. अगर हमारे पास जो वैक्स क्लोथ होता है, वैक्स होता है हमारे पास मोम, मोम के कपड़े का यूज़ करना पड़े किसी भी लेटर, पैकेट या पार्सल की प्रोटेक्शन के लिए, उसकी, अ, सुरक्षा के लिए, तो उसको हम इनसाइड कवर की तरह यूज़ करेंगे। हम उसको आउटसाइड कवर की तरह यूज़ नहीं कर सकते हैं, उसको सिर्फ इनसाइड कवर की तरह हम यूज़ करेंगे। Sufficiently strong paper securely fastened outside the wax cloth to receive impressions of post office date stamps plus any postage stamps affixed to article. इसके बाद क्या करेंगे, अगर हमने मोम वाला कपड़ा यूज़ किया है तो उसके बाहर हम एक स्ट्रॉन्ग पेपर उसके ऊपर चिपका देंगे, ताकि हमारे पास जो पोस्ट ऑफिस ने डेट स्टैम्प्स लगानी है या फिर उसके ऊपर जो भी पोस्टेज स्टैम्प्स हमने चिपकानी है उनको आसानी से चिपकाया जा सके। Every letter packet parcel should closed in such manner does not give rise to sharp edges. हमें प्रत्येक पत्र, लेटर या फिर जो हमारे, अ, हमारे पास पैकेट्स या फिर पार्सल्स होते हैं उनको हमें इस तरह से बंद करना चाहिए ताकि वो किसी भी शार्प एज को, अ, राइज ना करें, किसी भी शार्प एज को वो पैदा ना करें। उसके बाद हमारे पास clause number sixty, sixteen, sealing. Not to use sealing wax outside unregistered letter और पैकेट। तो जो हमारी Sealing वैक्स होती है, उस जो हमारी मोम होती है सील करने वाली, उसका यूज़ नहीं करना चाहिए। जो अनरजिस्टर्ड, जो गैर पंजीकृत लेटर होते हैं, पत्र होते हैं या फिर पैकेट होते हैं, उनके बाहर इसका यूज़ नहीं करना चाहिए। एक्सेप्ट क्या है इसमें हमारे पास, अगर ज़रूरी हो ए पीस ऑफ टिश्यू और other than paper, other thin paper should be used. तो अगर हमें यूज़ करनी पड़ रही है तो इसके लिए क्या करेंगे हम, उसके बाहर एक टिश्यू का पीस या फिर एक थिन पेपर का, पतले पेपर का हम उसके ऊपर एक लेबल सा चिपका देंगे, ताकि उसके ऊपर हमने अभी पढ़ा कि उसके ऊपर, अ, जो भी पोस्टेज स्टैम्प्स लगनी है या डेट स्टैम्प्स लगनी है उनको आसानी से लगाया जा सके। स्पेशली फॉर फॉरेन आर्टिकल्स, तो अगर हमारे पास फॉरेन आर्टिकल है तो इसके लिए स्पेशल है कि आप बिल्कुल चिपकाएँ उसके ऊपर ताकि आसान हो जाए, क्योंकि अब हमारे पास अगर हमारे जो फॉरेन आर्टिकल्स होते हैं जब वो, अ, जाते हैं ट्रांसमिशन के लिए तो उनको, अ, कई बार हॉट क्लाइमेट से, अ, गर्म वातावरण से गुजरना पड़ता है, तो ऐसी स्थिति में जो Sealing वैक्स होती है वो पिघल सकती है, तो ऐसी स्थिति में आपको इसका यूज़ करना ही पड़ेगा।
उसके बाद हमारे पास clause number 17, posting of coins extra. Coins, bullions, precious stones, jewellery, currency और bank notes, articles of gold और सिल्वर, ये आपको सारे के सारे आपको बिल्कुल याद रखने हैं कि coins, bullions, precious stones, jewellery, currency और bank notes, articles of gold और silver can be sent by inland post only insured. तो जो हमारे कॉइन्स हो गए, बुलियंस हो गए, प्रीशियस स्टोन्स हो गए, ज्वेलरी, करेंसी या बैंक नोट्स हो गए, तो ये सारी चीज़ें जो हमारे यहाँ पास हैं इनको हम केवल इंश्योर्ड करवा के ही इनलैंड पोस्ट से भेज सकते हैं। आपको बिल्कुल याद रखना है कि कौन से आर्टिकल हैं जिनको हम इंश्योर्ड करवा के ही इनलैंड पोस्ट से भेज सकते हैं। उसके बाद हमारे पास Clause no. 18, letter boxes. Letters, post cards, inland letter cards और packets posted in letter boxes, postage due plus late fees fully prepaid. तो जो हमारे लेटर्स होते हैं, post card, inland letter card या फिर पैकेट्स हैं, हम इनको Letter boxes में पोस्ट कर सकते हैं। बट इसमें क्या है हमारे पास कि अगर उसके ऊपर कोई पोस्टेज ड्यू है या फिर कोई लेट फीस लगनी है तो वो फुली प्रीपेड होनी चाहिए। Machine franked articles not posted in letter boxes. तो ये हमने पहले भी पढ़ा है जब हमने फ्रैंकिंग मशीन वाला टॉपिक किया था कि जो मशीन फ्रैंक्ड आर्टिकल्स होते हैं इनको हम Letter boxes में पोस्ट नहीं कर सकते हैं। अब हमने पीछे जो पढ़ा Clause no. 17, इसमें हमारे पास कुछ एक, अ, आगे हमारे पास इंप्रेशंस आगे, एक्सप्रेशंस आगे, जैसे हमारे हमने पढ़ा कॉइन्स, उसके बाद ज्वेलरी पढ़ा, ठीक है, अ, उसके बाद हमने करेंसी और बैंक नोट्स पढ़ा। तो इसमें हमारे पास कुछ एक चीज़ें हैं जो हमें, अ, पता होनी चाहिए। इसमें हमारे पास जो हमने पढ़ा आर्टिकल्स ऑफ गोल्ड और सिल्वर, इसमें क्या नहीं आता हमारे पास, आर्टिकल्स मेड होली और पार्शली ऑफ गोल्ड और silver but not coins and electro और अदर प्लेटेड गुड्स। तो इसमें क्या है हमारे पास कि ऐसे आर्टिकल्स जो पूरी तरह से या फिर आंशिक रूप से सोने या चांदी के बने हो, बट सिक्के या फिर इलेक्ट्रो दूसरी तरह का सामान इसके अंतर्गत नहीं आता है, जो हमारे आर्टिकल्स ऑफ गोल्ड और सिल्वर है। दूसरा है हमारे पास coins does not include cut counterfeit coins remitted on behalf of currency department. तो करेंसी डिपार्टमेंट ने जिनको परमिट नहीं किया है, जो हमारे पास इसमें हमारे पास जो कट काउंटरफीट जो नकली सिक्के हैं इनको इसमें इंक्लूड नहीं किया जाता है, जो कॉइन वाला इंप्रेशन आता है। उसके बाद जो एक्सप्रेशन आता है हमारे पास करेंसी नोट्स वाला, इसमें क्या है, does not include defaced notes, जो विरूपित हो चुके नोट हैं, ठीक है, उनको हम करेंसी नोट्स में नहीं गिनेंगे। और उसके बाद हमारे पास एक्सप्रेशन ज्वेलरी, जो हमारे पास आभूषण होते हैं, include watches the cases of which are entirely और mainly composed of gold, silver और प्लेटिनम। वे घड़ियाँ जिनके खोल पूरी तरह से या मुख्य रूप से सोने, चांदी या प्लेटिनम के बने होते हैं, उनको ही हम ज्वेलरी में गिनेंगे। तो ये भी थोड़े से आपको पता होनी चाहिए, कभी आपसे पूछ ही लिया जाए कि आप बताइए कि हमारे पास जो ज्वेलरी होती है उसमें क्या इंक्लूड नहीं होता है या करेंसी नोट्स में क्या नहीं आता है, इस एक्सप्रेशन में आपसे पूछ लिया जाएगा क्या नहीं आता है, तो आपको ये थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए। उसके आगे हमारे पास Clause no. 19, posting in special letter boxes. अब हमारे पास कुछ एक स्पेशल Letter boxes होते हैं, जैसे हमारे पास letter boxes marked For letters only. अब ऐसे Letter boxes जिनके ऊपर मार्क किया गया है उसके ऊपर लिखा गया है कि फॉर लेटर्स ओनली, तो उसमें आप क्या डाल सकते हैं, used for posting only letters and post cards. तो आपको अगर लेटर्स या पोस्ट कार्ड पोस्ट करने हैं आप तभी उनमें ये वाले आर्टिकल्स डाल सकते हैं, और कोई आर्टिकल आप इस लेटर बॉक्स में नहीं डाल सकते हैं। तो आपको ये बिल्कुल याद रखना है कि जिस लेटर बॉक्स के ऊपर फॉर लेटर्स ओनली लिखा है उसमें आप केवल लेटर्स और पोस्ट कार्ड ही पोस्ट कर सकते हैं। Special letter boxes provided in cities for posting of air mail articles और quick mail articles used only for posting such classes of articles. अब हमारे पास कुछ जो स्पेशल Letter boxes हैं जो सिटीज़ में प्रोवाइड करवाए जाते हैं, जिनमें, जिनके ऊपर लिखा होता है कि, अ, for posting of air mail articles लिखा होगा या फिर Q M S quick mail articles लिखा होगा, तो उसका जो यूज़ है सिर्फ इन्हीं आर्टिकल को, एयर मेल आर्टिकल्स या फिर Q U M, Q M S वाले जो आर्टिकल्स हैं इनको पोस्ट करने के लिए यूज़ किया जाएगा। Other articles if posted in such special letter boxes they are liable to detention. अगर कोई और अदर आर्टिकल, ठीक है, अगर आपने मान लीजिए हमारे पास जो एयर मेल वाले आर्टिकल, एयर मेल आर्टिकल लिखा है जिन Letter boxes पे, या फिर क्यू एम एस लिखा है जैसे लेटर बॉक्स पे, अगर आपने उसमें लेटर या पोस्ट कार्ड डाल दिया तो उनको रोक लिया जाएगा, उनको डिटेन कर लिया जाएगा, उनको हिरासत में ले लिया जाएगा, ठीक है। बाकी कोई भी article in post of box, जो Letter boxes होंगे उनमें नहीं डाला जाएगा। अगर आपके पास लेटर ओनली लिखा है, फॉर लेटर ओनली लिखा है, तो आप सिर्फ उसमें लेटर या पोस्ट कार्ड ही डालेंगे। क्यू एम एस लिखा है या फिर एयर मेल आर्टिकल लिखा है तो आप सिर्फ उसमें ऐसे ही आर्टिकल डालेंगे जो ये एयर मेल वाले होंगे या फिर दूसरे क्विक मेल आर्टिकल होंगे, यही डालेंगे। Other articles posted in such, such special letter boxes they are liable to detention, ठीक है। अगर कोई और आर्टिकल डाल लिया तो वो उसको डिटेन कर लिया जाएगा। उसके बाद हमारे पास Q M S articles bear full pin below name of the town of destination. अब जो हमारे क्विक मेल आर्टिकल्स हैं उनके उप-, नीचे जो उन-, पूरा पिन कोड लिखा होना चाहिए उनके नेम के, जो उनका टाउन है, अ, जो भी डेस्टिनेशन है उनका, जो गंतव्य वाला टाउन है, उसके नीचे क्या लिखना चाहिए, फुल पिन कोड लिखना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमारे पास presentation of large official and other letters in bulk at window of van और पोस्ट ऑफिस, थोक में अधिकारी और अन्य पत्रों की प्रस्तुति, कहाँ पे, विंडो ऑफ वैन और post office. Large official और other articles which owing to their size can not be posted in letter boxes. तो जो हमारे ऑफिशियल आर्टिकल्स होते हैं, जो अधिकारी, अ, लेटर, लेटर्स होते हैं, फिर दूसरे लेटर्स हैं, अगर वो साइज़ में अपने से बड़े हैं, मतलब कि अगर साइज़ की वजह से उनको लेटर बॉक्स में नहीं डाल पा रहे हैं, उनको पोस्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या किया जाएगा, may be received by hand at window. तो उनको कहाँ पे प्रस्तुत किया जा सकता है, उनको कहाँ पे दिया जा सकता है, पोस्ट ऑफिस विंडो या फिर जो हमारी बैन होगी उसकी, अ, पोस्ट ऑफिस बैन वाली विंडो में भी दिया जा सकता है। No objection by post office, the postage and the late fees if any are fully prepaid. और इसमें पोस्ट ऑफिस को कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए, बट जो हमारे पास जो पोस्टेज है या फिर उसके ऊपर जो लेट फीस वगैरह है वो फुली प्रीपेड होनी चाहिए।
उसके बाद है आर्टिकल्स रिक्वायरिंग स्पेशल ट्रीटमेंट्स। अब कौन से आर्टिकल हैं जिनको स्पेशल ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है? Articles intended to registered और इंश्योर्ड वैल्यूएबल और with regard to which certificate of posting are required. तो ऐसे आर्टिकल्स जिनको रजिस्टर्ड करना है, इंश्योर्ड करना है या वैल्यू पेबल पोस्ट की तरह भेजना है, या फिर ऐसे आर्टिकल जिनके साथ सर्टिफिकेट ऑफ posting, posting का जो प्रमाण पत्र है उसके साथ उनको भेजना है, तो ऐसे articles present at post office at least half an hour before the time fixed for closing of particular mail. तो जिस भी मेल के लिए आप पोस्ट करना चाहते हैं, ठीक है, अगर आप रजिस्टर्ड आर्टिकल पोस्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए जो टाइम फिक्स होगा उसको भेजने के लिए, उससे, उससे कम से कम आपको 30 मिनट पहले आपको वहाँ पे पोस्ट ऑफिस में उसको लेके आना पड़ेगा। Clearly marked at top of address side of cover. तो जो एड्रेस वाली साइड होगी वहाँ पे कवर के ऊपर क्या लिखना पड़ेगा, registered insured for rupees BP for rupees. तो आप अगर उसको रजिस्टर्ड कर रहे हैं तो आप उसके ऊपर रजिस्टर्ड लिखेंगे, इंश्योर्ड कर रहे हैं आप उसको इंश्योर्ड लिख करें, इंश्योर्ड करें लिखेंगे उसके ऊपर, और कितने रुपए के लिए इंश्योर्ड किया है ये सारी चीज़ें आप लिखेंगे। Air mail articles bearing high value adhesive postage stamps. अगर आपके पास जो कोई एयर मेल आर्टिकल है, अगर आपने वो पोस्ट करना है, उसके ऊपर high value adhesive postage stamps का यूज़ किया गया है, लगी हुई हैं। The stamps to be defaced in the presence of the sender. तो उन स्टैम्प्स को सेंडर जो होगा, भेजने वाला होगा, उसकी प्रेजेंस में ही, उसकी प्रस्तुति में ही उसको डिफेस करना पड़ेगा, उनको विरूपित करना पड़ेगा, उसके बाद उनको और उनका आगे ट्रांसमिशन किया जाएगा, उनको आगे भेजा जाएगा। Desirability of posting early. अब हमारे पास जो Posting है, ठीक है, पोस्ट करने के लिए हमें जल्दी क्यों जाना चाहिए, क्यों करनी चाहिए जल्दी posting. If articles posted just at the time the mails are due to be dispatched. अगर हम आर्टिकल्स को उसी समय पोस्ट ऑफिस में लेके जाते हैं जब उनके भेजने का टाइम हो गया, ठीक है, उनको आगे भेजने का टाइम हो गया है, तो डिटेंशन और डिले, तो इसमें क्या होगा कि वो उसको हिरासत में रख सकते हैं या फिर इसके लिए देरी हो सकती है, क्योंकि अब जो आर्टिकल आपने भेजना है उसके साथ वाली मेल तो अब चलने वाली है, तो उसको अब आप उसमें नहीं डालेंगे या फिर तो उसके लिए क्या हो जाएगा, उसको डिले हो जाएगी, उसकी देरी हो जाएगी, या फिर उसको हिरासत में रख लिया जाएगा, फिर उसको अगले दिन उसके साथ, अगली मेल के साथ उसको पोस्ट किया जाएगा अगले दिन वाली के साथ। तो ऐसे स्थिति में आपको क्या करना चाहिए, because heavy congestion in post office और आर एम एस ऑफिस, क्योंकि जब डाक जाने वाली होती है तो पोस्ट ऑफिस जो आर एम एस ऑफिस होते हैं वहाँ पे ज़्यादा भीड़ होती है, तो ऐसी स्थिति में आपकी जो डाक है वो उसको डिटेन करके रखा जाएगा या फिर वो डिले हो जाएगी। So try to post as early in in the day as possible. तो इसलिए इसके लिए क्या करना चाहिए कि जितना हो सके आपको जल्दी से जल्दी उसको दिन में आप उसको पोस्ट कर दीजिए ताकि उसको दूसरी मेल के साथ भेजा जा सके।
Clause no. 23 क्या है हमारे पास, manner of affixing postage stamps. तो पोस्टेज स्टैम्प्स को चिपकाने का तरी-, तरीका क्या है हमारे पास, completely adherent to article itself. तो जो आर्टिकल है उसके साथ इनको बिल्कुल इसके साथ ही चिपका देना चाहिए। Not any part of its content, contents separate label stamp should be affixed to. तो इसमें क्या, क्या है हमारे पास कि जो आर्टिकल्स होंगे उनके साथ ही हमें जो स्टैम्प्स होंगी उनको अच्छी तरह से चिपकाना होगा। हम उनके कंटेंट्स जो उसके अंदर हम कोई अदर वस्तु भेज रहे हैं या कोई चीज़ भेज रहे हैं उसके साथ भी नहीं चिपकाएंगे, या फिर अलग से भी कोई लेबल लगा के उसको नहीं चिपकाएंगे। Stamp should be affixed to right hand top corner of address side. अभी हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है कि जो हमारी स्टैम्प्स होती हैं उनको हमें कहाँ पे चिपकाना चाहिए। तो जो आर्टिकल का राइट हैंड टॉप कॉर्नर होता है, जो दाएं हाथ का ऊपरी कोना होता है एड्रेस साइड वाला, ठीक है, एड्रेस साइड एड्रेस लिखा आपने, ठीक है, एड्रेस आप राइट साइड पे लिखेंगे, ठीक है, लेफ्ट हैंड पे आप क्या लिखेंगे, लेफ्ट हैंड जो लोअर कॉर्नर होगा वहाँ पे आप लिखेंगे। हम आगे पढ़ेंगे जो हमारे, अ, मेथड ऑफ एड्रेसिंग है वहाँ पे हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो इसमें अभी हमारे पास क्या है कि जो हम स्टैम्प्स चिपकाएंगे वो कहाँ पे चिपकाएंगे, जो हमने एड्रेस लिखा होगा उसके ऊपर जो राइट हैंड टॉप कॉर्नर होगा वहाँ पे उसको लिखेंगे। उसके बाद हमारे पास Clause no. 24, Non-postal stamps, charity stamps, labels, seals और extra. Labels, stamps, seals, other marking which are not postage stamps. तो ऐसी labels, stamps या सील्स जो हमारे पास पोस्टेज स्टैम्प्स नहीं है should not be attached to address side of the postal article. तो उनको पोस्टल आर्टिकल की एड्रेस साइड पे नहीं चिपकाना चाहिए। Use of minimum number of postage stamps, तो हमारी जो पोस्टेज स्टैम्प्स हैं उनको मिनिमम मतलब कि कम से कम उनका यूज़ क्यों करना चाहिए। Use minimum number of, of stamps to appropriate higher denominations. तो हमें क्या करना चाहिए कि कम नंबर की, ठीक है, हमें कम मात्रा में ज़्यादा डिनोमिनेशन, जो ज़्यादा डिनोमिनेशन वाली स्टैम्प्स होती हैं, मतलब कि हमें अगर एक एक रुपये वाली की बजाय हम अगर पाँच पाँच रुपये वाली जो स्टैम्प्स हैं अगर उनको चिपका दें तो इससे क्या हो जाएगा कि एक तो हमारे पास जो, अ, वर्क होगा, हमारे पास जो पोस्टल स्टाफ होगा उसका जो वर्क होगा वो कम, अ, घट जाएगा, ठीक है, जो स्पेस होगा वो कम लगेगा, और उसके साथ साथ क्या होगा, वेस्ट वैल्यूएबल स्टैम्प पेपर, जो स्टैम्प पेपर है उसकी वेस्टेज भी नहीं होगी और जो प्रिंट चार्जेस हैं वो भी इसमें कम हो जाएंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, जो हमारी पोस्टेज स्टैम्प्स हैं उनका यूज़ कम से कम करना चाहिए। कम से कम करने का मतलब ये नहीं कि अगर उसके ऊपर पाँच रुपये की स्टैंप लगनी है तो आप एक एक रुपये की पाँच स्टैम्प्स लगाने की बजाय सीधा पाँच रुपये की स्टैंप लगाइए, तो उससे क्या हो जाएगा, आपका ये सारी चीज़ें हो जाएगी। एक तो वर्क बच जाएगा पोस्टल स्टाफ का, जो, अ, आप एक एक रुपये वाली लगाते तो बढ़ जाता, ठीक है। उसके बाद जो ज़्यादा स्पेस लगना था वो भी कम हो जाएगा, ठीक है। वैल्यूएबल स्टैम्प पेपर का जो, अ, यूज़ है वो भी कम होगा, ठीक है, वेस्ट नहीं होगा वो। तो ये सारी चीज़ें इसमें हो जाएगी, ठीक है। इतना ज़्यादा हमारे पास ये इंपॉर्टेंट नहीं है, अ, थोड़ा सा यही है कि हमारे पास, अ, जो है कम स्टैम्प्स का यूज़ क्यों करना चाहिए। और इसके बाद हमारे पास जो इम्पोर्टेंट है हमारे पास की जो, अ, पोस्टेज स्टैम्प्स होती हैं उनको कहाँ पे चिपकाना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज हम यहीं तक पढ़ेंगे Clause no. 25 तक, ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू।